हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में लोग बात करने वाले big bash league के थर्टीन मैच के बारे में, जो कि होने वाला है Hobart Hurricanes versus Melbourne Renegades, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच दोपहर को 1:45 पीएम को स्टार्ट होगा, वेन्यू होने वाला है बेलेरियो ओवल होबार्ट में। तो ऑब्वियसली दोस्तों इंपॉर्टेंट मैच है, बढ़िया मैच रहेगा क्योंकि होबार्ट में फर्स्ट मैच है, तो वो बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। पिच रिपोर्ट कैसी रहेगी, दोनों टीमों में चेंजेस एक्सपेक्टेड है, क्या चेंजेस होंगे, कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है, किस प्लेयर को पिक करना है, किस प्लेयर को ड्रॉप करना है, डिटेल में हम लोग बात करेंगे, तो बने रहो वीडियो पे, बने रहो, ठीक है। बढ़ेंगे आगे, बात करेंगे सबसे पहले हम लोग पिच रिपोर्ट के बारे में। तो यही कहना चाहूँगा कि एक बैलेंस विकेट होती है, बैटर्स पेसर्स ऑब्वियसली इन दोनों को एडवांटेज ज़्यादा होता है when it's come to Australia, but यहाँ पे स्पिन में भी हेल्प मिलता है स्पिनर्स को, <coughs> स्पिनर्स को भी विकेट यहाँ पे मिल जाती है, तो एक बैलेंस विकेट देखने को आपको मिल जाएगी, ठीक है। बढ़ेंगे आगे, बात करेंगे सबसे पहले होबार्ट हरिकेन्स के बारे में। दो मैचेस हो चुके हैं इस टीम के, ठीक है। कुछ इस तरीके से प्लेइंग इलेवन रहनी चाहिए। वैसे तो पिछले मैच में मैथ्यू वेड नहीं खेले थे, कैलेब जेवेल और बेन मैकडर्मट ने ओपन किया था, निखिल चौधरी खेले थे, ठीक है, और थोड़ा lower down order lower down order तक खेले थे, बट खेले थे मैथ्यू वेड के जगह पे। और पिछले मैच में चेंजेस भी थे, जैसे पिछले मैच में कौन कौन खेला था, तो पिछले मैच में राइली मेरेडिथ नहीं थे, ठीक है, पिछले मैच में मैथ्यू वेड नहीं थे, इन दोनों के जगह पे कौन खेला था, निखिल चौधरी खेले थे और मिचेल ओवन खेले थे, ठीक है। अब मुझे लगता है मोस्ट लाइकली इस मैच में मैथ्यू वेड आ जाएंगे और राइली मेरेडिथ को भी मोस्ट लाइकली इस मैच में खेलना चाहिए, तो ये दोनों रिटर्न आ जाते हैं तो क्या निखिल चौधरी कंटिन्यू करेंगे नहीं करेंगे, देखने लायक बनेगा, बिकॉज निखिल चौधरी ने पिछले मैच में अच्छी बैटिंग करी थी, तो ये नोट करके चलिएगा, ठीक है। बात करते हैं परफॉर्मेंस की, तो पहले मैच में मैथ्यू वेड खेले, सिर्फ ग्यारह रन बनाए, सेकंड मैच नहीं खेले। कैलेब जेवेल ने पहले मैच में बहुत बढ़िया बैटिंग करी थी, 24 बॉल में 42 रन बनाए थे, सेकंड मैच में कुछ खास नहीं किया। मैकडर्मट के अब तक दोनों मैचेस कुछ खास नहीं रहे हैं, वैसे बहुत कंसिस्टेंट प्लेयर है when it's come to Big Bash League, but अब तक दोनों मैचेस अच्छे नहीं रहे। सेम फॉर सैम हैन, यार मुझे बहुत थोड़ा इंटरेस्टिंग, मतलब थोड़ा सा सरप्राइजिंग है सैम हैन के दोनों मैचेस खराब गए हैं, बट ये बहुत कंसिस्टेंट बैटर है, तो इसको हल्के में मत लेना। टिम डेविड, इनका भी कुछ खास रहा नहीं है दोनों मैचेस में, ठीक है। कोरी एंडरसन पहला मैच इनका अच्छा रहा था, seventeen run two wicket, match भी जिताया था, बट पिछला मैच कुछ खास नहीं रहा। निखिल चौधरी पिछला मैच खेले थे, पहला मैच नहीं खेले थे, फोर्टी रन बनाए थे, थर्टी वन बॉल में लोअर और डाउन द ऑर्डर अच्छी बैटिंग करी थी। मिचेल ओवन ट्वेंटी एट रन बनाए थे, एक ओवर में बारह रन दिए थे। क्रिस जॉर्डन बढ़िया परफॉर्मेंस रहा सेकंड मैच में, पहले मैच में तो ऑब्वियसली कुछ खास नहीं किया था, बट सेकंड मैच में फिफ्टी नाइन बनाए थे सिर्फ ट्वेंटी बॉल्स में, एक विकेट भी निकाला था। एलिस पहले मैच में एक विकेट, सेकंड मैच में विकेट लेस, टीम के कैप्टन है। मेरेडिथ पहला मैच खेले थे, शायद सिर्फ नाइन बॉल बॉली नाइन बॉल डाले थे due to injury, second match नहीं खेले। पैडी डुली दोनों मैचेस खेले, दोनों मैचेस में विकेट लेस है। हेक्साग्लो पहला मैच खेले, एक विकेट लेस रहे, सेकंड मैच नहीं खेले। बिल स्टैनली सेकंड मैच खेले, ये भी विकेट लेस रहे, ठीक है। तो ऐसा कोई बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस टीम का नहीं आया है, कुछ प्लेयर्स ने ठीक किया, जैसे कैलेब जेल पहला मैच को अच्छा किया, कोरी एंडरसन ने पहले मैच में अच्छा किया, पिछले मैच में क्रिस जॉर्डन ने अच्छा किया, पिछले मैच निखिल चौधरी ने अच्छा किया, तो कुछ इस तरीके से टीम खेली है। तो फॉर्म सबका अच्छा दिख नहीं रहा है, तो ये भी नोट करके चलिएगा, बट टीम अच्छी है तो कभी भी कमबैक कर सकती है, ठीक है। अब इस टीम में इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करोगे तो मुझे लगता है मैथ्यू वेड खेलेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। बेन मैकडर्मट एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है सैम हैन और टिम डेविड, तो टॉप फाइव में ये चार प्लेयर्स मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है। स्मॉल लीग के हिसाब से मुझे लगता है सैम हैन बेकदमट और मैथ्यू वेड को प्रेफर कर सकते हो। बॉलिंग में Chris Jordan, Nathan Ellis very important pick और राइली मेरेडिथ खेलेंगे तो ये भी एक अच्छे पिक बन जाते हैं। बट इन तीनों में दो अगर पिक करने तो मैं नेथन एलिस और क्रिस जॉर्डन आपको रिकमेंड करूंगा। जॉर्डन because आप बैटिंग भी दे देते हैं, ठीक है। चलो बढ़ेंगे आगे, बात करेंगे हम लोग मेलबर्न रेनेगेड्स के बारे में। तो कुछ इस तरीके से रेनेगेड्स की प्लेइंग इलेवन रहनी चाहिए। ये एक ऐसी टीम है ना big bash league में, ये बहुत स्ट्रगल करती है। मेलबर्न स्टार्स और मेलबर्न रेनेगेड्स दोनों बहुत स्ट्रगल करते हैं। कुछ खास परफॉर्मेंस इनका देखने का नहीं मिला है ओवर द ईयर्स, ठीक है। एटलीस्ट पिछले चार पाँच साल की अगर मैं बात करूँ तो क्या इस साल अच्छा करेगी? मुझे नहीं लगता करेगी, क्योंकि बैटिंग इनकी उतनी अच्छी है नहीं। डिकॉक और जो क्लार्क ओपन जरूर करते हैं, बट, uh, बीच में जैक फ्रेजर एक बहुत बढ़िया प्लेयर है, यंग टैलेंट है। मैक्सवेल में इनकी, मैक्सवेल ने भी इनकी बहुत तारीफ करी हुई है, पिछला मैच इनका भी बहुत अच्छा रहा था। बट उसके बाद निक मैडिनसन है, कुछ खास नहीं करते टी ट्वेंटीज़ में। एरन फिंच ओपन किया करते थे, अपने पूरे करियर में इन्होंने ओपन किया है, अब पता नहीं क्यों मिडल ऑर्डर में खेलते हैं। जोनाथन वेल्स एक अच्छे टैलेंट है, बट थोड़ा नीचे बैटिंग करते हैं। Will Sutherland allrounder, Kane Richardson very good bowler, Tom Rogers very good bowler, Mujeeb और जैम्पा एज स्पिनर इस टीम के लिए खेल रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा मैकेंजी हार्वे नहीं खेलेंगे, पीटर सिडल इज अवेलेबल शायद खेले, और फर्गस ओनील ये भी नहीं खेलेंगे। बात करते परफॉर्मेंस की तो पहले मैच में डिकॉक खेले नहीं, सेकंड मैच में जीरो पे आउट हुए। क्लार्क दोनों मैचेस में फ्लॉप हुए। जैक फ्रेजर दोनों मैचेस में बहुत बढ़िया बैटिंग करी है, ठीक है। निक मैडिनसन दोनों मैच में कुछ खास नहीं किया। एरन फिंच ने पहले मैच में थर्टी थ्री जरूर बनाए, सेकंड मैच में दो पे आउट हुए। वेल्स ने पिछले मैच में थर्टी फोर की बढ़िया पारी खेली। विल सदरलैंड ने पहले मैच में fifty one run not out plus दो विकेट, पिछले मैच में विकेट लेस रहे। रणबीर कुछ खास नहीं किए। रिचर्डसन दो मैच में सिर्फ दो विकेट से, टॉम रॉजर्स को दो मैच में विकेट लेस रहे। वैसे बहुत बढ़िया बॉलिंग करते बट अब तक विकेट लेस है। मुझे पहले मैच में विकेट लेस थे बट पिछले में दो विकेट्स निकाली थी और जैम्पा को मिली दो मैच में तीन विकेट्स। तो स्पिन ने अच्छा किया है, पेस अब तक कुछ खास नहीं कर पाया है। और बैटिंग में देखो तो एक जैक फ्रेजर को छोड़े तो किसी ने भी परफॉर्म नहीं किया है, तो ये भी, ये टीम भी स्ट्रगल ही कर रही है। तो मजा आएगा होबार्ट हरिकेन्स वर्सेस इस मैच में, मजा आएगा। देखते हैं कौन सी टीम अच्छा करती है। इसमें इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें, डिकॉक इंपॉर्टेंट है डेफिनेटली। जैक फ्रेजर जिस तरीके से फॉर्म में, ये भी एक अच्छे पिक रहेंगे, ठीक है। और केन रिचर्डसन, टॉम रॉजर्स और एडम जंपा मुझे लगता है बॉलिंग सेक्शन में, और विल सदरलैंड ऑब्वियस पिक है, Will Sutherland just because of all भी बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं। और उसके अलावा रिचर्डसन, टॉम रॉजर्स और एडम जंपा मुझे लगता है तीनों बॉलर्स अच्छे हैं, तो इन तीनों को आप लोग प्रेफर कर सकते हो, ओके। दोस्तों बात करते हैं एक्सचेंज 22 की, तो चलते होबार्ट वर्सेस मेलबर्न रेनेगेड्स वाले मैच में, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं किस प्लेयर को बाई या फिर सेल किया जा सकता है। तो मुझे लगता है अगर पहले बॉलिंग है होबार्ट की तो थोड़ा सा नेथन एलिस को आप बाई कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो सैम हेन, I know कि अब तक परफॉर्म नहीं किया है, बट स्टिल आप इनको थोड़ा बहुत बाई कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा और कोई मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँ। कोरी एंडरसन है 27, यार कर सकते हो बिकॉज बैटिंग अगर मिली तो 15 रन भी बना देते तो 15-20 पॉइंट वही मिल जाते, एक विकेट गलती से मिल गए तो प्रॉफिट दे सकते हैं, रिस्की है, थोड़ा बहुत ट्राई कर सकते हो एज अ बाय, ठीक है। और मेलबर्न रेनेगेड्स में क्या कर सकते हो, जैम्पा मैं आपको फिर से रिकमेंड करूँगा बाय करो इस बंदे को बिकॉज ये रेगुलर विकेट्स निकाल ही लेते हैं। और इसके अलावा ठीक है, ये कुछ प्लेयर्स आप इस मैच में ट्राई कर सकते हो। अगर पहले रेनेगेट्स की बैटिंग में से वेल्स को बाय करना थोड़ा रिस्की रहेगा बिकॉज नंबर छः नंबर सात पे आते हैं, तो छोड़ो, ये कुछ जो प्लेयर्स मैंने बताया उनको आप ट्राई कर सकते हो। ओके सो दोस्तों जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हो, एट प्लेयर्स मैं अपने स्मॉल लीग टीम में पिक कर चुका हूँ। अब हमें और तीन प्लेयर्स को पिक करना है, ठीक है। तो विकेट कीपर सेक्शन में वैसे तो आपको ऐसा भी हो सकता है कि चार के चार खेले, मैथ्यू वेड अगर अवेलेबल है तो वो भी आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। Ben McDermott is there, Joe Clarke is there, वो तो खेलेंगे ही खेलेंगे। तो आप इनमें से कोई भी ले सकते हो, चारों के चारों टॉप ऑर्डर प्लेयर्स है। बैटिंग में फ्रेजर मैकर बहुत अच्छी फॉर्म में है, कैलेब जेवेल का फॉर्म अच्छा है, एरन फिंच थोड़ा नीचे आते हैं, टिम डेविड दोनों मैचेस में कुछ खास नहीं किया बट एक्सपेक्टेड है कि इस मैच में बहुत अच्छी बैटिंग करे। जॉथन वेल्स इज देयर, थोड़ा नीचे आते हैं, सैम हेन दोनों मैचेस में कुछ खास नहीं किया but I am still backing him, I am going with him as well. थोड़ा रिस्की है बट मैं जा रहा हूँ और कोई खेलना नहीं चाहिए, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में जॉर्डन सदरलैंड दोनों को मैं ले चुका हूँ। इसके अलावा कोरी एंडरसन है, पब्लिक ले रही है, ले सकते हो। निखिल चौधरी ने अच्छा किया था पिछले मैच में। मिचेल ओवन बैटिंग भी कर लेते, बॉलिंग भी कर लेते, ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग में मैंने जैम्पा, रिचर्डसन, एलिस दो तीनों इंपॉर्टेंट है, तीनों को प्रेफर किया। इसके बाद Tom Rogers differential, Mujeeb try कर सकते हो, पब्लिक लेगी। पैट्रिक डुली अच्छा किया था लास्ट ईयर, अच्छे स्पिनर है, इसमें इस वेन्यू पे विकेट्स भी निकाली हुई है लास्ट ईयर, तो नोट करिएगा। राइली मेरेडिथ अगर खेलेंगे तो मैं डेफिनेटली ले लूँगा, बट I don't know खेलेंगे नहीं खेलेंगे, मुश्किल है कहना। तो हाँ डेफिनेटली इंपॉर्टेंट रहेगा कि क्या प्लेइंग इलेवन रहेगी दोनों टीमों की। ये नाइन प्लेयर्स है। इसके अलावा मैं क्या कर रहा हूँ कि अभी यहाँ पे बैटिंग में मैंने बेन मैकडर्मट को पिक कर लिया और यहाँ पे अगर मुझे पूछोगे तो मैं टिम डेविड के साथ हूँ और कुछ इस तरीके से मैं अपनी टीम बना रहा हूँ। बट अगर देखूंगा कि क्या प्लेइंग इलेवन है, राइली मेरेडिथ खेलेंगे तो मैं मेरेडिथ को प्रेफर करूंगा और टिम डेविड और बेन मैकडर्मट, इस तरीके से कुछ चेंजेस मैं करूंगा। बट अभी के लिए मैंने कुछ इस तरीके से अपनी टीम बनाई है जिसमें ऑब्वियसली मैंने थोड़े से बैटर ज़्यादा लिए हैं फ्रॉम होबार्ट हरिकन साइड, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं तो पब्लिक विल सदरलैंड के साथ जाएगी, पब्लिक जाएगी क्रिस जॉर्डन के साथ, बिकॉज की दोनों ऑलराउंडर ने पिछले में जॉर्डन ने बैटिंग भी अच्छी करी थी। इसके अलावा फिर क्विंटन डिकॉक इज देयर, आप इनके साथ भी जा सकते हो, बट अब तक कुछ खास किया नहीं, मतलब एक ही मैच खेले हैं तो उसमें कुछ खास किया नहीं था उन्होंने। अब वो मुश्किल है कैप्टन वाइस कैप्टन से पिक करना बिकॉज कोई ऐसा बहुत सॉलिड ऑप्शन नहीं जिसको आप कैप्टन बना पाओ। सदरलैंड इज देयर बट वो भी ऐसे कोई प्रॉपर ऑलराउंडर नहीं है, ठीक है। सेम फॉर जॉर्डन, वो भी कोई प्रॉपर ऑलराउंडर नहीं है, कर लेते बैटिंग करना जानते हैं बट पता नहीं हर मैच में तो ऑब्वियसली नहीं खेलते, ठीक है। तो वो एक कंसर्न है। बैटर में भी कोई ऐसा कोई डेफिनेट कंसिस्टेंट बैटर है नहीं जिनका फॉर्म बहुत अच्छा रहा हो। डिकॉक का फॉर्म अच्छा है, बॉल का बहुत अच्छा रहा है, but T twenty cricket Australia don't know कितना अच्छा कर पाएंगे। अभी तो हम लोग क्या करेंगे, सेफ ही चलेंगे। मैंने कैप्टनसी यहाँ पे सदरलैंड को दे दी है और वाइस कैप्टनसी की बात करें तो वाइस कैप्टनसी मैंने अभी के लिए अभी एक जॉर्डन को ही दी है, but to be honest I am not happy with the captain vice captain, ठीक है।
स्मॉल लीग में एटलीस्ट मैं चाहूँगा कि कोई और हो, बट हाँ अभी के लिए तो सेफ यही है, तो स्मॉल लीग के हिसाब से सेफ यही है, तो इनके साथ ही जाना पसंद करूँगा। देखो याद रखना कभी भी जब आपको कोई ठीक ना लगे ना कि भैया यार कैप्टन वाइस कैप्टन किसे करो किसे करो, अगर आपको समझ में नहीं आए कि यार कोई, कोई आपके पास कोई ऐसा सॉलिड ऑप्शन ना हो ना, उस टाइम पे क्या करो, उस टाइम पे ऐसे प्लेयर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन करो जो सेफ है, जिसको पब्लिक कर रही है, बिकॉज आपको भी पता नहीं ना कि कौन अच्छा करेगा, आप श्योर नहीं हो तो फिर पब्लिक के साथ चले जाओ, क्योंकि अगर फ्लॉप भी हुआ तो सब फ्लॉप होंगे, मतलब पब्लिक फ्लॉप होगी, राइट। और अगर चल गया तो फिर पब्लिक भी चलेगी और आप भी चल जाओगे, ठीक है। बट आप ऐसा कोई प्लेयर उठा लो जो जिस पे आपको कोई कॉन्फिडेंस ना हो, जो आप श्योर नहीं हो और वो डिफरेंशियल हो और वो ना चले, तो फिर आपका लॉस कंफर्म वहाँ पे हो जाता है। तो हाँ, इस मैच में मैं श्योर नहीं हूँ कि और कौन सा प्लेयर अच्छा कर सकता है, तो मैं safe captain vice captain Sutherland और जॉर्डन के साथ ही जाना पसंद कर रहा हूँ। देखेंगे टॉस के टाइम पे क्या चेंजेस होते हैं, उसके अकॉर्डिंग अगर कोई अच्छा प्लेयर मिल गया तो हम चेंजेस कर लेंगे। बट टीम में चेंजेस होंगे क्योंकि दोनों टीमों, टीमों में चेंजेस एक्सपेक्टेड है, तो हमारी टीम में भी चेंज होंगे। तो डेफिनेटली Telegram Channel से जुड़ो, वहाँ पे आपको फाइनल टीम मिल जाएगी। ओके, चलो thank you so much guys for watching.